मेरे डॉग के लिए कुछी इस तरह का मैंने सेट अप बनाया हुआ है इसको जो है वैसे तो यह फोल्ड रहता है क्योंकि यह फैला हुआ ऐसे रहेगा तो इसको चलाने में दिक्कत आती है तो इसको जब डॉग ले जाना है तो इसको ऐसे फैला देते हैं जब ऐसे अपने किसी और काम से जाना होता है तब इसको फोल्ड कर देते हैं क्योंकि फिर पैर लगाने में दिक्कत आती है इसके लिए इसको फोल्ड रखते हैं और जब इसमें dog बिठाना होता है तब इसको फैल आदेते हैं यह जो है एक काफी क्हापी मोटी पलाई का बना हुआ है क्योंकि पहले मैंने बनवाय था वो पतली पलाई का था तो वो ऐसे नीचे के लिए कमजोर हो रहा था इसको मैंने मोटीपलाई से दुबारा से बनवाया थोड़ा मोटा पहले तो इस तरह की कुछ कटिंग की उसने इधर से बाकाइदा कटिंग करके फिर उसने बिल्कुल फ्लेट बांदी बिल्कुल फ्लेट कर दी तो मुझे अनकमपटेबल हुआ तो मैंने इसमें दिमाग हो सके तो ज़्यादा अच्छा रहेगा तो फिर मैंने उससे कहा कि इसको यहां से काटके और इसमें यह जो खिड़की में लगे हुए होते हैं कबजे तो यह कबजे यहां पर मैंने लगवाए है कोई ज्यादा खर्चा नहीं सो पचास रुपए का खर्चा हुआ और यह चीज काफी कमपटेबल बन गई आपके लिए क्योंकि कई बार भी दिक्कत यह आती है कि आप इसकूटी चला रहे हैं आपके पैर लगने में पैर नहीं लगते हैं जमीन में या फिर यह फैला रहता है तो किसी के टकरा जाता है कोना बगेरा तो इसको जैसे आप फोल्ड रख सकते हैं जब आपको डॉग आप नहीं ले जा रहे हो साथ में तब आप इसको फोल्ड रखो और जब आप डॉग ले जा रहे हो तो आप इसको ऐसे अनफोल्ड करके इसमें डॉग को बिठा सकते हैं तो अभी मैं दिखाऊंगा आपको कै कैसे मेरा डॉब इसमें बैठता है और कैसे जो है कि उसको हम कैरी करते हैं कि यह इस तरह से कुछ इतना चौणा बना हुआ है कि अब हुआ है कि इसके उपर इतनी जगह नहीं थी जो यहां पर मेरा डॉब बैठ सके इतनी जगह में यहां पर डॉब बैठ ही नहीं पा रहा था तब मैंने इसको जो है आईडिया लगा के यह सेट अप तयार करवाया कारपेंटर से कि अगर आपके पास भी जो है इस तरह से यह स्टेंड है और इसको जो है ऐसे में खूल के जो है इसको भी यह ला सकते हैं राइनो आ जाओ बैठो अ बैठो ईंटसी अब देखिए अराम से आखिए और अले लेट गया इसपे आधाँ जांग कि इतनी जगे में बेटने में तो इसका इतनी जगह में बनाया है प्ष्डिक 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 जुट डेकर तो, हगан के लिएसांगा थर दो प्ष्डिक आप में आप हैं